आप सभी का स्वागत है। और देखिए, आप सभी के सामने मैंने इस जगह Bank Nifty का चार्ट ओपन किया। Bank Nifty के चार्ट को अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छे देखिए मूवमेंट इसमें देखने को मिले। इसने जो हाई मारा था वो तैंतीस हज़ार सात सौ का हाई मारा था। क्लोजिंग की अगर हम बात करें तो तैंतीस हज़ार छः छः सौ पचपन के समथिंग देखने को मिल जाती है। आगे कैसे काम करना चाहिए और मंडे के दिन किस तरीके की ओपनिंग देखने को मिल सकती है, तो सबसे पहले तो अगर आप इसका चार्ट देखोगे तो चार्ट में आपको समझ में आएगा कि नीचे के लेवल से देखिए इसमें एक रिकवरी हमको दिखाई दे रही है और ये रिकवरी कितनी हो सकती है इसके बारे में अपन बात कर लेते हैं। तो आपको मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे Telegram चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए अभी जो मार्केट ने इस जगह हाई मारा था, जो कि मैंने अभी आपको बताया था तैंतीस हज़ार सात सौ का हाई मारा था, ये इसका हाई का प्राइस है। और अगर हम बात करें इसकी क्लोजिंग की, तो क्लोजिंग आपको जो देखने को मिलती है इसकी वन डे के चार्ट पे वो तैंतीस हज़ार छः सौ सत्ताईस की आपको यहाँ पे क्लोजिंग देखने को मिल जाती है। लेकिन अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ आपको बिल्कुल साफ-साफ दिखाई देगा कि ये वाला जो प्राइस आपको दिखाई दे रहा है तैंतीस हज़ार सात सौ का, ये इसका जो हाई है, ये हाई देखिए अब मार्केट अपने हाई पे आ चुका है। यानी अगर हम बात करें जो मार्केट में आपको बड़ी गिरावट देखने को मिली थी इस वाली कैंडल पे, बिल्कुल उसी कैंडल पे आपका मार्केट आता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी अब तैंतीस हज़ार सात सौ पे ही देखिए इसका जो हाई आपको देखने को मिला था। प्लस मैं एक और चीज़ आपको समझाना चाहूँगा कि जब हमने बात किया था, मैंने आपको बताया था कि नई गिरावट के लिए आपको जब भी प्ले करना है जब आपका जब बत्तीस हज़ार दो सौ नब्बे के नीचे के लेवल को क्रॉस करता है, जब भी हमको कहीं ना कहीं गिरावट देखने को मिलेगी, अन्यथा नहीं देखने को मिलेगी। और मार्केट का पैटर्न अगर आप देखो ना, तो मार्केट का देखिए पैटर्न इस तरीके के चलता हुआ दिखाई दे रहा है। एक कैंडल के ऊपर दूसरा कैंडल देखें यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी मार्केट इस जगह हायर टू हाई देखिए बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये मार्केट में काफ़ी अच्छा पैटर्न है। लेकिन इसमें एक चीज़ और हमको समझना है कि जो मार्केट का जो बड़ा जो कैंडल बना था जिसमें एक बड़ी सेलिंग हमको देखने को मिली थी, उस कैंडल पे देखिए मार्केट आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ अभी समझना चाहिए कि बिल्कुल उसी कैंडल पे आ चुका है। ठीक है, देखिए आज का वीडियो का लाइक एम हम इस जगह रखते हैं एक हज़ार लाइकों का, तो मुझे उम्मीद है कि आप इस सभी को लाइकों को पूरा करोगे और वीडियो को बिल्कुल पूरा देखोगे, क्योंकि देखिए मार्केट में एक एक चीज़ मैं काफ़ी अच्छे तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूंगा और आपको बताने की कोशिश करूंगा। तो वीडियो को बिल्कुल पूरा देखिए। और यहाँ पे देखिए सवाल आता है कि आगे अब हमको किस तरीके से तेज़ी देखने को मिल सकती है और आगे हमको कैसे काम करना चाहिए। तो सबसे पहले चीज़ तो मैं आपको समझाता हूँ कि अब जो तेज़ी हमको देखने को मिलेगी वो इस जगह तैंतीस हज़ार सात के ऊपर ही देखने को मिलेगी। यानी मार्केट इस जगह कंसोलेट करने के बाद अगर इसके ऊपर निकल जाता है तो एक बड़ी तेज़ी के लिए मार्केट तैयार हो सकता है, क्योंकि इसमें एक आपको जो गैप दिखाई दे रहा है उस गैप को भी मार्केट कहीं ना कहीं फिल कर सकता है। मार्केट में मुझे अभी भी लगता है कि एक बड़ी तेज़ी आपको देखने को मिल सकती है। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे Telegram चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो Telegram चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बिल्कुल फ्री है, कोई भी चार्ज नहीं है। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। निफ्टी, Bank Nifty के स्टॉक इस जगह दिए जाते हैं, कॉल दिए जाते हैं, तो बिल्कुल फ्री है, किस बात की देरी है। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब देखिए, अभी मैंने आपको बोला था कि मुझे ऐसा लगता है कि एक बड़ी तेज़ी आ सकती है, उसके पीछे का क्या रीज़न है तो वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। अगर आप इसको देखिए यहाँ से देखोगे ना तो इसका एक क्या सपोर्ट था नीचे की साइड, जब मैंने आपको बताया था वीडियो बना के, इसका जे वाला देखिए, जे वाले सपोर्ट पे हम बात करते हैं तैंतीस हज़ार पाँच सौ का, ठीक है। तो मार्केट अभी किस लेवल में आपको यहाँ पे फंसता हुआ दिखाई दे रहा है, एक रेजिस्टेंस में फंसता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि अगर हम बात करें तो नीचे की साइड आपको तैंतीस हज़ार पाँच सौ और ऊपर की साइड अगर आप देखो तो तैंतीस हज़ार सात सौ का लेवल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले तो हम इस रेजिस्टेंस के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, हर चीज़ मैं आपको बारीकी से समझाऊंगा, इसलिए वीडियो को बिल्कुल पूरा देखते रहिए। अगर वीडियो को पूरा नहीं देखोगे तो पैसा नहीं बनेगा। देखिए, सबसे अच्छी रेजिस्टेंस को काटने की जो जगह होती है वो इस जगह कंसोलेट करने की होती है। मार्केट अगर आप देखो तो एक कंसोलेट के जोन में देखिए यहाँ पे फंसता हुआ दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ आपको समझना है कि इसने अभी तक देखिए इसको पार नहीं किया, जो कि आपका तैंतीस हज़ार सात सौ का लेवल था। अगर ये ऊपर की साइड इस लेवल को पार कर देता है, तैंतीस हज़ार सात सौ के लेवल को पार कर देता है, तो हमको इस जगह कॉल में काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकती है, क्योंकि इसने पहले से इस जगह कंसुलेट कर चुका है। जब मार्केट एक कंसुलेट इस जगह करता हुआ दिखाई देता है और उसके बाद एक ब्रेकआउट देता है, तो उसमें आपको कम से कम देखिए इस जगह 300 से लेके आपको 400 पॉइंटों की तेज़ी देखने को मिलती है। लेकिन सबसे बड़ी बात होती है कि अब इसको अपने हाई के ऊपर निकलना पड़ेगा, यानी इसका जो डे हाई था वो 370 का था, उसके ऊपर निकलता है तो हम इस जगह सीई बाइंग कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको ये ट्रेड बता देता हूँ कि अगर इस जगह देखिए तैंतीस हज़ार सात सौ के ऊपर अगर मार्केट निकलता है, अपने हाई के ऊपर निकलता है, आपकी जो कैंडल है इसके ऊपर क्लोज हो जाती है, तो हम इसमें क्या कर सकते हैं, हम इसमें सीई बाइंग करके चल सकते हैं, जो कि मैंने आपको बताया। फिर बात आती है टारगेट की, तो पहला टारगेट जो इसमें हमको देखने को मिलेगा वो तैंतीस हज़ार आठ सौ का देखने को मिलेगा। दूसरे टारगेट की बात करें तैंतीस हज़ार नौ सौ बीस का देखने को मिलेगा। और लास्ट टारगेट की बात करें तो जो साइकोलॉजी टारगेट आपका निकल के आता है वो कि देखिए आपको चौ यहाँ पे चौंतीस हज़ार का आपको ये टारगेट देखने को मिलेगा। यानी अगर हम बात करें तो टोटल जो टारगेट आपको देखने को मिलेगा वो अभी भी मुझे का तीन सौ पॉइंटों के आपको देखने को मिल सकते हैं अगर ये इस जगह तैंतीस सात सौ के ऊपर जाता है तो। मार्केट हमेशा अपने हिसाब से काम करता है, लेकिन हमको अपने सेटअप को काफ़ी मजबूत बनाना पड़ता है। हमने टेक्निकल देखा, अब हम ऑप्शन चेन देखेंगे। देखिए ऑप्शन चेन देखना काफ़ी ज़रूरी होता है। इस जगह आपको पता चलता है कि जो आपके ट्रेडर हैं उनका क्या व्यू है, वो क्या सोच के चलते हैं। अब इस जगह अगर आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि अभी जो ट्रेडर हैं वो इस जगह देखिए, आपको मैं इस जगह दिखाना चाहूँगा कि साठ लाख एट्टी एट के समथिंग देखिए यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, कॉल के अंदर दिखाई दे रहा है, यानी इस जगह इतना आपको ओ आई देखने को मिल जाता है कॉल के अंदर। लेकिन उसी जगह मैं बात करूँ, उसी जगह हम पुट की बात करें तो यहाँ पे आठ लाख पंद्रह हज़ार तीन सौ चालीस के समथिंग का आपको देखने को मिल जाता है जो कि पुट में है। लेकिन पुट में इस जगह हमको ज़्यादा दिखाई देता है ओ आई, और आपको मैंने समझा के रखा है जिस जगह ज़्यादा आपको देखने को मिले उसी जगह कहीं ना कहीं खतरा आपको देखने को मिलता है। इससे देखिए एक चीज़ हमको समझ में आती है, वॉल्यूम के बारे में समझ में आती है और प्लस सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बारे में समझ में आती है। जैसे हमने बात किया था कि तैंतीस हज़ार पाँच सौ का जी आपका सपोर्ट था, तो इस जगह आप पोजीशन देखोगे तो सबसे ज़्यादा पोजीशन आपको देखने को मिलेगी। देखिए मैं आपको डेटा बिल्कुल रीड करके दिखाता हूँ, आपको बिल्कुल ध्यान से देखना है, ठीक है। इस जगह देखिए मैं इसको रेड कर देता हूँ जिससे आपको समझ में आए। इस जगह अगर आप देखो तो यहाँ पे 24 आपको दिखाई दे रहा है, 12 दिखाई दे रहा है आपको, 9000, 8000, 20000, 15000, 8000। देखिए यहाँ पे अगर आप देखो कितनी दूर तक देखिए मैं पोजीशन आपको दिखा रहा हूँ, एक भी पोजीशन आपको बड़ी नहीं दिखाई दे रही। लेकिन जैसे ही आप तैंतीस हज़ार, तैंतीस हज़ार पाँच सौ पे आते हो तो यहाँ पे सबसे बड़ी पोजीशन है, यानी जी आपका एक सपोर्ट का लेवल काम करेगा, ठीक है। दूसरी चीज़ अभी मैंने आपसे एक और बात की थी कि भाई ऊपर की साइड आपको एक रेजिस्टेंस देखने को मिलता है जो कि तैंतीस सात सौ का देखने को मिलता है। अगर इस जगह अगर आप देखो तो तैंतीस सात सौ पे देखिए कितनी बड़ी देखिए चेंजिंग हुई है, बीस हज़ार सात, बीस हज़ार सात सौ के समथिंग। उसके बाद अगर आप देखोगे तो कहीं पे भी इतनी बड़ी चेंजिंग नहीं हुई। फिर सबसे ऊपर हो इस जगह दिखाई दे रही है जो कि सबसे ऊपर आपका चौंतीस हज़ार पाँच सौ पे हुई है। यानी टोटल अगर आप इस जगह देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि 700-800 पॉइंट ऊपर जाके इतनी बड़ी चेंजिंग आपको दिखाई दे रही है। तो इस तरीके से आप इस जगह अपने डेटा को रीड कर सकते हो। आपका नीचे सपोर्ट क्या हुआ, नीचे की साइड आपका सपोर्ट इस जगह होते हुए दिखाई दे रहा है, जो कि मैं अगर बात करूं तो तैंतीस हज़ार पाँच सौ का एक सपोर्ट है, इसके नीचे जाता है तो आपको गिरावट देखने को मिलेगी। ऊपर की बात करते हैं तो ऊपर की बात आपको देखिए तैंतीस हज़ार सात सौ का एक लेवल है, इसके ऊपर निकलता है तो एक तेज़ी देखने को मिलेगी। कि लोगों के मन में एक सवाल और आता है और काफ़ी ज़ोरों से आता है कि सर अगर मार्केट में गिरावट देखने को मिले तो हमको क्या करना चाहिए, हमारा क्या लेवल होना चाहिए जिस जगह हम बाइंग करके चल सकें।
क्योंकि देखिए मार्केट में अगर आपको बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिलती है तो सेलिंग करने की भी अपॉर्चुनिटी मिलती है, जो काफ़ी अच्छे से आपको पता होना चाहिए। तो अगर देखिए मार्केट में गिरावट आती भी है तो एक लेवल मैं आपको बताना चाहूँगा, ये आपका जे वाला लेवल तैंतीस हज़ार दो सौ चालीस का, अगर मार्केट इस लेवल पे आपको मिलता है तो इस लेवल पे हम बाइंग करके चल सकते हैं। सेटअप क्या होगा, सेटअप की बात करते हैं। तो सबसे पहले तो मार्केट आपका नीचे की साइड ओपन हुआ तो इस जगह कुछ कैंडल बनने दीजिए, कैंडल बनने दीजिए इस जगह, ठीक है। आपको समय देना है थोड़ा, कैंडल बनने दीजिए। कैंडल बनने के बाद आपका इस जगह अगर इस कैंडलों के ऊपर एक और कैंडल आपका बनता है तो इसमें हम बाइंग कर सकते हैं। ये सेटअप किस तरीके से होता है मैं आपको बताता हूँ। मार्केट आपका नीचे ओपन हुआ, कंसुलेट किया, कंसुलेट किया, कंसुलेट किया, फिर इसने एकदम अपने हाई को क्रॉस किया। हाई को क्रॉस करने के बाद अपने इस हाई के ऊपर हम सीई बाइंग करके चल सकते हैं। हमारा एसएल क्या होगा, नीचे वाला, यानी जो हमने इस जगह सपोर्ट बताया है तैंतीस हज़ार दो सौ चालीस रुपये का, ये हमारा एसएल बनते हुए चलेगा और यही हमारा सपोर्ट है। अगर इसके नीचे जाता है तो हम बाइंग नहीं करेंगे, अगर इसके ऊपर होता है तो हम बिल्कुल बाइंग करके चल सकते हैं, जो कि हम सीई बाइंग करके चल सकते हैं। तो सेटअप मैंने आपको समझा के रखा है। अब सवाल आता है कि किस तरीके से बाइंग करना है, तो इसमें हम एक और चीज़ ऐड करेंगे कि जो आपका मार्केट नीचे की साइड ओपन होगा इसके नीचे नहीं जाना चाहिए, यानी ओपनिंग आपका ऊपर की साइड दे लेकिन इसके नीचे क्लोजिंग नहीं देना चाहिए। तो काफ़ी अच्छा सेटअप आपको इस जगह बनते हुए दिखाई देगा। अब चलिए बात करते हैं कि हमको क्या बाइंग करना है। तो हम इस जगह देखिए जो मैं आपको बताना चाहूँगा तैंतीस हज़ार दो सौ पचास का हम इस जगह सीई बाइंग करके चल सकते हैं अगर मार्केट हमको नीचे की साइड मिलता है तो, ठीक है। फिर हमारा टारगेट क्या होगा, अगर टारगेट नहीं बताए तो किस चीज़ का फ़ायदा। तो सबसे पहले मैं टारगेट आपको बता देता हूँ कि पहला टारगेट आपको तैंतीस हज़ार तीन सौ चालीस का देखने को मिलेगा। दूसरे टारगेट की बात करते हैं तो दूसरा टारगेट जो आपको देखने को मिलेगा वो तैंतीस हज़ार चार सौ पचास का देखने को मिलेगा। और लास्ट टारगेट की अगर हम बात करें तो तैंतीस हज़ार पाँच सौ साठ का देखने को मिलेगा। यानी अगर हम बात करें इस जगह तो आपको तीन टारगेट देखने को मिलेंगे जो बैक टू बैक आपको देखिए इस जगह देखने को मिलेंगे। और मार्केट अगर नीचे की साइड ओपन होता है तो हम इस जगह बाइंग करने की अपॉर्चुनिटी कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको बता के रखा है। आपके मन में एक और सवाल आ रहा है कि अभी तक जो मैंने बात किया है वो दो सेटअप पे बात किया है, दोनों सेटअप में मैंने इस जगह सीई बाइंग करने की आपको राय दी है। लेकिन अब सवाल आता है कि भाई इस जगह हम पीई कहाँ पे बाइंग कर सकते हैं और उसके पीछे का क्या लॉजिक होने वाला है। तो अगर आपने लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कीजिए और 1000 लाइकों का आज के दिन का टारगेट है और Telegram चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए बात करते हैं कि पीई कैसे बाइंग कर सकते हैं। देखिए पीई बाइंग करने का एक ही सेटअप है जो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है और मैं इसी सेटअप पे बाइंग करना पसंद करूँगा। आपको याद होगा कि मैंने आपको एक इस जगह रजिस्टेंट बताया था जो कि इस प्राइस का था और इसी प्राइस पे हम सी पीई बाइंग करके चल सकते हैं, जो कि ऊपर वाला लेवल है। और इस जगह मैं लिख के भी आपको बताना चाहूँगा। मान लीजिए कि मार्केट आपका ऊपर की साइड ओपन हो गया जो कि आपका चौंतीस हज़ार चार सौ।
चालीस का लेवल है। देखिए इस जगह हम दोनों तरीके से बाइंग करेंगे। अगर मार्केट आपका गैप के साथ ओपन हो गया, इस जगह गैप के साथ ओपन हो गया इस प्राइस पे, फिर भी हम बाइंग कर सकते हैं। या फिर आपका मार्केट धीरे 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 आपका इस प्राइस पे आया, जो कि आपका मैंने अभी बताया था कि चौंतीस हज़ार चार सौ चालीस का लेवल है, अगर उस जगह धीरे धीरे भी आता है तो भी हम इस प्राइस पर बाइंग कर सकते हैं। बस कंडीशन हमारा है कि इसके ऊपर जो कैंडल है वो नहीं निकलना चाहिए, यानी मार्केट इस जगह जाए, मार्केट थोड़ा कंसोलेट करे, कंसोलेट करे, फिर नीचे की साइड आ जाए, ठीक है, इस जगह नीचे की साइड आ जाए, इसके ऊपर नहीं निकलना चाहिए, ठीक है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि इसके ऊपर नहीं निकलना है, तो हम बिल्कुल इस जगह पीई बाइंग करके चल सकते हैं। दोनों कंडीशन में कर सकते हैं, या तो मार्केट आपका गैप के साथ इस जगह ओपन हो जाए, या आपका मार्केट धीरे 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 ऊपर की साइड जाता है, तो इस कंडीशन में भी हम बाइंग कर सकते हैं, ऊपर की साइड हम पीई बाइंग कर सकते हैं। अब देखिए ऊपर की साइड पीई बाइंग करने का मैंने क्यों बोला, क्योंकि मैंने आपको बता के रखा है कि जो आपके एफ आई एस हैं, जो आपके डी आई एस है, वो कंटिन्यू ऊपर के लेवल पे सेलिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसके वजह से देखिए हमको भी अपॉर्चुनिटी देखने को मिलती है। और जो छोटे ट्रेडर होते हैं, छोटे ट्रेडिंग ट्रेडर से मतलब ऐसा नहीं है कि कोई छोटा या बड़ा है, छोटे ट्रेडर मतलब एक जो रिटेल इन्वेस्टर होता है ना, जिसको ज़्यादा कुछ नहीं पता होता, उसका बिल्कुल फ़ायदा उठाते हैं इस जगह जो आपके एफ आई एस होते हैं। तो इस चीज़ का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। मार्केट अगर इस लेवल पे आपको मिलता है तो इस लेवल पे हम पीई बाइंग करके चल सकते हैं। अब आता है सवाल कि हमारा टारगेट क्या होगा। कंडीशन मैंने आपको बता के रखा है। तो सबसे पहले तो देखिए अगर हमको ऊपर के लेवल पे मिलता है तो हमारा जो टारगेट होगा वो पहले टारगेट की आप हम बात कर लेते हैं। इस जगह सबसे पहला जो टारगेट देखने को मिलेगा वो चौंतीस हज़ार तीन सौ पचास का पहला टारगेट देखने को मिलेगा। दूसरे टारगेट की बात करें चौंतीस हज़ार दो सौ चालीस का देखने को मिलेगा और लास्ट टारगेट की बात करें तो चौंतीस हज़ार सौ का आपको लास्ट टारगेट देखने को मिलेगा। यानी इन तीन टारगेट के लिए हम मार्केट में काम कर सकते हैं अगर मार्केट हमको ऊपर की साइड मिलता है तो। हर चीज़ को मैंने काफ़ी बारीकी से आपको समझाया। अगर आपने वीडियो को बिल्कुल पूरा देखा है तो काफ़ी अच्छे से समझ आया होगा। वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आपका जो भी सवाल है मुझे कमेंट कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।